नमिश्कार बहरिचा सिंग और आप देख रहे हैं सीरियूस भारत हिस्सा लिया जिनमें गुरकुल एकडमी, सेंड एमाड जैपुरिया, सेंड जोसेफ कॉलेज, सेंड जोसेफ मॉन्टे स्री, स्कॉलर हों, सीमस गोमती नगर, लखनो पबलिक कॉलेज, सेंड बॉसको कॉलेज शामिल रहे इस कारिकरम का उदेश्य बस इतना है कि सांगितिक रंगमंची की कला का जश्न मनाने के लिए विविन ने विद्यालियों के प्रतिभाशाली यवा कलाकारों को एक साथ लाना और विद्यार्थियों का बहु मुखे विकास करना है और प्रदीशन कला की एक उत्साही समर्थक दिवंगत क्रिशना सूध की विरासत का सम्भान करना है वही छात्रों को उत्साही दर्शकों के सामनी अपनी रुचनात मकता और कौशल दिखाने के लिए एक मंच प्रदान करना है आपको बता दें कि कारिक्रम की शिरुवात एक सुन्दर प्रातना नुत्य और संस्थान की निदेशक रीता खन्ना के स्वागत भाशन के साथ हुई जिन्नोंने दिवंगत क्रिशना सूध की यादे साजहा की कला और सक्षा को एक इकरित करने के महत्व पर जोड दिया इसे के साथ प्रतेक विद्याले द्वारा विभिन्न सूत्र एक सजावत विश्र को दर्शाते हुए एक अध्भुत एवं सुन्दर संगीत में प्रस्तुती दी गई प्रतेक प्रस्तुती संगीत और नाटक की एक जीवंत खोश थी जिसमें छात्रोंने अभिने गायन और निति में अपनी प्रतिभा का प्रेशन किया मेजुबान विद्याले के विद्यार्थियों द्वारा उलेकनी स्वागत संगीत में नित्य प्रस्तूती दी गई नय अधीशों में अनुभवीर वंग मंच पेशेवर और सक्षक गोपाल सिन्हा पुनीत अस्थाना और डॉक्टर नव शरन सिंग शामिल रहे जिन्होंने रचनात मक्ता मंच पर उपस्थित गायन, शंता और नित्य निर्देशन जैसे मांदंडों के आधार पर प्रतेक प् समूल यांकन किया, सभी प्रतिभागियों ने अपना सर्विश्रिष्ट दिया और भारत की भौगोलिक, सामाजिक और संस्क्रतिक विविविदता का जिक्ष्ण मराया, कारिक्रिम के समापन के अबसर पर विजेताओं को पुरिसकार दिया गया, पहला पुरिसकार सेंट ज जोसे अब सिताप और रोट को मिला, इस प्रेकार सभी विजेताओं को पुरिसकत किया गया, सिया मिश्रा, ये बताईए कि आप जीत गए हैं, आप लोग थर्ड आएं, तो आपको कैसा लग रहा है, हमें अच्छा तो बहुत लग रहा है क्योंकि मेहनत बहुत करी थी, बा इस एक साथ मिल के रहते हैं, राहिशा राहिए, अच्छा आप परस्ट आयों तो आप सितको कैसा लग रहा है, अच्छा आपको गया थी, ये अर बहुत लग फिलिंग है और हमने एक्षपक्नी किया था अच्छा इम क्या था तो अबसी की थीम क्या था, और नोगों को को द्रोनाचारे और एकलव पे यह मेंडी बेज था इसमें यह भी एक मेसेज है कि प्राक्टिस मेक्समान पर्फेक्ट और आपके जो गुरू है उनकी भी बात मारना चाहिए इससे हम यह बताना चाहरते कि जिस ते भारत का इतिहास हमें एकता सिखाता है और द्रोनाचारे जी ने पांडवो को एकता के साथ शिक्षा दी लेकिन एकलव को जात पात के चलते वो शिक्षा नहीं दे पाए तो एकलव ने कैसे अपने बलिदान से उनको खुश किया और आज भी हम एकलव का नाम लेते हैं तो उनकी महानता को दर्शाते हुए हमने ये डांस किया था और हमें प्राइस मिला मेरे नाम मुननती भारदवाजे मेरा मैं सिन जोसेफ पॉलर सीथा पूरोड ब्रांग से हूँ मैम आप के बचे फर्स्ट आया हैं तो आपको मैम कैसा लग रहा है और आपने किस तरीके से इनकी तियारिया करवाई तो जी मुझे बहुत अच्छा लग रहा है काफी एक्सपेक्टेट था हमाई बच्चों ने बहुत पहनत की थी इस परफॉर्मेंस के लिए और हमारा उदेश इस परफॉर्मेंस के बस यही था जैसा की टॉबिक भी था डाइवर्स ट्रेट स्वन टेपिस्ट्री सो हमने यूनिटी डावर्सिटी अनेकता में एकता दिखाने की कोशिश की डिफरेंट डिफरेंट कल्चर से नॉर्थ हमने लिया इस्ट साउथ वेस हर जगा हमने देवी मा की पुजा दिखाई कि अलग अलग विभिन तरह के स्टेट सोने के बाद भी हम लोग कैसे एक तरीके से ही भगवान को पूझते हैं ये जो स्प्रिंग्डेल कॉलेज ने ओर्गनाइस कराया है प्रोग्राम इसमें हमने नरतिनाटिका प्रश्टुत की है जिसका शिवशक्ता भक्ति में ही ही शक्ति है इसके माध्यम से हमने ये दिखाया कि अनेकता में एकता हिंद की विशेस्ता और इस विशेस्ता के अंदर के सबसे बड़ी विशेस्ता ये है कि हम चाहें जिस भी देश के रहने वाले हों, जिस भी भाशा को बोलने वाले हों, जिस भी धर्म के फॉलोवर हों, किन्तु हम सब की अस परआम, पिताप, पर मात्मा के हम सब रहना है, और हम सब उसकी भक्ति में ही लीन रहना चारते हैं. भक्ति का जो माध्यम है, वो चाहें जो हो, लेकिन मकसत सिर्फ और सिर्फ उस इश्वर की बन्दना करना है. यह जो हमने निर्टिनाटिका प्रस्तुत की है उसका मियूजिक पार्ट जो आपने देखा ही मांशु जी ने तयार कराया था और जो निर्टिका पार्ट आपने देखा वो शुभम जी ने तयार कराया था और ड्रामा पार्ट मैंने तयार कराया था मेरा नाम कातेनी पावन्शर्मा है आपने अपने नाटक में कौन सा रोल किया था मैंने अपने नाटक में रुकमनी का रोल किया है जो ये दिखाती है कि इश्वर के प्रती उनका प्रेम इतना साधारन है इतना शीतल है पानी की तरह कि उन्हें किसी ज्यादा चीजों की स्टेट का स्टुडेंट हो हमारा एक रूप यहां पे स्पिंग्डेल कॉलेज के दौरा और नाइस किये गए एक डांस डामा कॉम्टीशन में पाटिस्पेट करने आये थे हमारा डांस डामा का टॉपिक था भक्ती में ही शक्ति है प्राजिता जी बताइए कि आप लोगों हैं बहुत सारे धर्म हैं अलग-अलग लेकिन इस्टिल हम जो पूजा करते हैं जो हमारा भक्ती का भाव है वो चाहिए किसी भी धर्म में आप ले लिजे एक ही भाव होता है वो है लव इश्वर कर प्रति प्रेम क्या नाम है इशित चौबिव कौन से स्कूल से हैं आप ग इंशान शोशल अनिमल है तो समाज में रहने के लिए उसे एकता बहुत जरूरी है और कई तरीके के लोग रहते हैं भारत में बहुत सारे लोग रहते हैं तो अगर हमें समाज में रहना है सबसे मिल जूल कर लाना है तो एकता बहुत जरूरी है तो इसी की उपर हम लोग न एक हम लोगों का मेर जो नालतक का थीम ठाव वो था एकता दिखाना तो जैसे कि हम लोग जानती हैं ही जिसे हिंदु-मुस्लिम Kid वगारे में बहुत साँरी लड़ायां होती हैं। तो हम लोगों का मोटो सिर्फ यह था दिखाना कि जो हिंदू और मुसलिम हैं सारे धर्म लोग एक हैं और हमें किसी के साथ पास्ट्राइटी नहीं करनी चाहिए और हमाये अक्ट से हम लोगों को यह भी पता चलता है कि हम लोगों ने अपने आतंगवाद से भी रिलेटेट को दिखाया था तो बस यह कहना चाहूंगा कि हम लोगों ने दिखाया था कि एकता में रहना चाहिए था हम लोगों को बुरे कामों को करने से पीछे आटना चाहिए कि आतंगवादों को दिखाया था कि वो बुरे काम है उससे हम लोगों की एकता में भी हानी पहुचती है और हमाया देश में भी बहुत सारी परिशानिया होती है तो हम लोगों की यह सब नहीं करना शगी है मैं रिना हूं गुरुकुल कैड़मी से है मैं बच्चों को लेकर आई हूँ यहां पर हमने यहां पर अनिकता में एकता दिखाया है हमने अपने बच्चों के साथ में अलग अधर्म लख भूबद्ध को भी दिखाया है लोगों में आपस हुआं यांव replies एक आपक अम्नीय सरपंश को भी सिर्फाया बलकि इश्वर धर्ती पे जो है एक ही इंसान को भेजता है लेकिन जो विभनता होती वो हम से होती है हम लोग बनाते हैं ऐसा कुछ नहीं है आतंगवाग एक कीड़ा है जो हम लोग के मस्तिक में पनप्रा है जो से हमें हटाना है इसी संदेश के साथ हम लोग यहां पर आये आप देखते रहे हैं तो हम सब लोग एक है तो हम सब लोग एक होके उसका सामना करते हैं फिलाल इस खास रिपोर्ट में बसितना ही देश दुनिया की तमाम खबरों को जानने के लिए आप देखते रहे हैं सीरियूस भारत हर खबर आपके साथ आपकी हाथ